नमस्कार and I welcome you all to Study IQ. मैं हूं prashant dhawan. Now massive attack हुआ है रिसेंटली इसराइल के नॉर्दर्न एरिया पर। हालांकि जो आयरन डोम है इसराइल का, इसने काफी हद तक इसराइल को बचा लिया, मगर Hezbollah का एक इतना बड़ा attack हुआ कि अमेरिकन स्टॉक मार्केट भी डर के मारे गिरना स्टार्ट हो गई। इवन दो मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा, अभी ईरान का attack आया नहीं है। दुनिया आज के समय एज पे है ओवर इमिनेंट Iran attack, क्योंकि अब यूएसए की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं वो भी खुल के कह रही हैं कि हाँ जी, 24 से लेकर 48 घंटों में एक बड़ा attack ईरान करेगा इसराइल पर। और जब यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन से पूछा गया कि आप इसके बारे में क्या कहोगे, ईरान को आप क्या मैसेज देना चाहोगे कि इसराइल को जो ये attack करने वाले हैं उसके बाद यूएस क्या करेगा, जो बाइडन ने सिर्फ ये जवाब दिया। अब इस वीडियो में आप देखोगे जर्नलिस्ट जो बाइडन से पूछ रहे हैं कि ईरान को क्या मैसेज आप दोगे।
Mr.
What is your message to Iran right now?
President, are Mr.
What is your message to Iran in this moment?
President,
Don't.
are American personnel and assets
Thank you.
Will the U.S.
at risk, Mr.
respond?
President? Mr. President, are, are American troops at risk as well?
Will the U.S. respond, Mr. President?
We are devoted to the defense of Israel. We will support Israel. We will defend, help defend Israel, and Iran will not succeed. Thank you very much.
Now इन्होंने ये जवाब नहीं दिया कि अमेरिकन सोल्जर्स क्या भेजे जाएंगे इसराइल में या फिर ईरान को क्या यूएस attack कर देगा अगर ईरान attack करता है इसराइल को। इन्होंने सिंपली यहाँ पे ईरान को एक मैसेज ये भेजा कि डोंट, इसराइल को attack मत कर देना, और फिर आगे ये कह दिया कि बिल्कुल यूएस इसराइल के डिफेंस के लिए खड़ा रहेगा। नाउ कई अमेरिकन्स बाइडन के इस आंसर से खुश नहीं थे। कई अमेरिकन्स ने ट्वीट करी कि we should be ashamed of Joe Biden our president, क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा एक कमज़ोर रिस्पॉन्स दिया है। और आप अगर मुझसे पूछें तो यूएस इस सब के अलावा और कुछ कर भी नहीं सकता। I mean USA ने अपनी जो वॉरशिप्स हैं ये डिप्लॉय कर दी हैं अरेबियन सी के आसपास, ईरान पे ये लोग प्रेशर डालने की कोशिश कर रहे हैं। यूएस जो भी कर सकता है कर रहा है, but in the end decision Iran का है। ईरान और ईरान की जो प्रॉक्सीज है, जो मैं प्रॉक्सीज कहता हूं तो मतलब कि हमास, Hezbollah, ईरान के जो एलाइड कंट्रीज हैं जैसे कि रशिया, डिसीजन अब इनका है कि क्या ये एक बड़ा attack करेंगे इसराइल पर या नहीं। नाउ कल रात को अचानक से News आती है और दुनिया भर की स्टॉक मार्केट ये News देखकर घबरा जाती है। यहाँ पे आप देख पाओगे डाउ जोन्स जो इंडेक्स है यूएसए का, नास्डैक, डाउ जोन्स, सारे इंडेक्सेस इनके रेड में बंद हुए हैं। 1 से 1.5% की गिरावट आई है। और देखो इनिशियल गिरावट तो और भी ज़्यादा थी जब सिर्फ ये News सामने आई कि इसराइल पे attack हो गया है। बाद में जब और क्लैरिटी सामने आई कि जो attack हुआ है ये Hezbollah ने किया है, फिर थोड़ी बहुत मार्केट स्टेबलाइज हुई। हालांकि स्टेबलाइज भी क्या, तब भी बहुत ज़्यादा गिरावट के साथ ही मार्केट्स बंद हुई हैं। आप इमेजिन करके देखो कि ये attack Hezbollah की जगह अगर ये रिपोर्ट आ जाती कि ईरान के एक मिसाइल के द्वारा किया गया है तो दुनिया भर में एक ग्लोबल मार्केट क्रैश उस केस में आ सकता था, क्योंकि फिर एक चेन इवेंट स्टार्ट हो जाता। इसराइल रिस्पॉन्ड करता, यूएस रिस्पॉन्ड करता, रशिया इन्वॉल्व हो जाता, बाकी कंट्रीज इन्वॉल्व हो जाती, सडनली हम लोग एक रीजनल वॉर को देख रहे होते ना। वैसे आप अगर इसराइल का मैप देखो ना, तो ये बात तो साफ दिखती है कि ईरान की प्रॉक्सीज और रशिया ये नॉर्दर्न इसराइल पे प्रेशर डाल रहे हैं। ये जो इसराइल का मैप है, यहाँ पे आपको पता है ये गोलन हाइट्स है। मैंने आपको इससे प्रीवियस वीडियो में बताया था कि रशियन मिलिट्री गोलन हाइट्स के इस इलाके में तैनात है, बहुत बड़े नंबर्स में नहीं, but they are very much here. कल को रशियन आर्मी को यहाँ पे बहुत सारे सोल्जर्स बुलाने हो तो ये कर सकते हैं बहुत ही जल्दी। उसके अलावा लेबनान देश में आपको पता होगा हिजबुल्लाह एक्टिव है, जो लगातार, जो ऑलमोस्ट आप कह लीजिए लगातार हर दूसरे तीसरे हफ्तों में इसराइल पे अटैक कर देता है। रात को न्यूज आई कि हिजबुल्लाह ने बहुत सारे ड्रोन्स के साथ, बहुत सारे मिसाइल्स के साथ अटैक किया है नॉर्दर्न इसराइल पर, और कई जगह तो आयरन डोम भी सारे ड्रोन्स और सारे मिसाइल्स को इंटरसेप्ट नहीं कर पाया, कुछ मिसाइल्स खाली इलाकों में गिर भी गए हैं। मगर दुनिया ने जब ये विजुअल्स देखे, यहाँ पे आप देख पाओगे ये आयरन डोम के इंटरसेप्टर मिसाइल हैं और ये हवा में ही डिस्ट्रॉय कर रहे हैं हिजबुल्लाह के ड्रोन्स को, इनके मिसाइल्स को। ना यहाँ पे आपका एक बहुत ही ऑब्वियस क्वेश्चन आना चाहिए कि ये हिजबुल्लाह और बाकी जो ग्रुप्स हैं ये कर क्या रहे हैं? आई I mean mean, लगातार ईरान की तरफ से धमकी आ रही है कि हम ही अटैक कर देंगे, हम ही अटैक कर देंगे, फिर हिजबुल्लाह ये ड्रोन वगैरह से अटैक करता है, इससे मिलता क्या है इनको? मैं आपको सिंपल सी एक बात बताता हूँ, दुनिया बहुत ज़्यादा ग्रीडी है। आप लोग जान के हैरान होंगे कि अक्टूबर 2023 में ये जो सारा इशू है हमास, गाजा, इसराइल का, ये अक्टूबर 2023 में ही स्टार्ट हुआ था, जब हमास ने एक बड़ा आतंकवादी हमला किया था इसराइल के सिविलियंस पर, कई लोगों को बुरी तरीके से मारा गया और उसके बाद ही इसराइल ने यह मिलिट्री ऑपरेशन स्टार्ट किया है। नाउ इस अटैक के बाद ना यूएसए में एक स्टडी करी गई और इन्होंने दिसंबर 2023 में ये रिवील किया अपनी स्टडी में कि हमास ने स्टॉक मार्केट में पैसा लगा रखा था और इसराइल को जैसे इन्होंने अटैक किया, इनको पता था कि स्टॉक्स गिरेंगे, शॉर्ट सेलिंग होगी, पैनिक मच जाएगा, तो इन्होंने शॉर्ट सेलिंग करके हमास के बिजनेसमैन ने, जो शायद कतर में बैठे हैं, दुनिया की और जगह बैठे हैं, लग्जूरियस जगह में, होटल्स में, कोठियों में बैठे हैं, उन लोगों ने बड़ा पैसा कमाया स्टॉक मार्केट में ये इस अटैक के बाद। और मैं कोई सरप्राइज नहीं होऊंगा कि हिजबुल्लाह में भी जो कई बिजनेसमैन बैठे हैं, जो कई इनके आपके लिए फाइनेंसर बैठे हैं, इन्होंने ये अटैक लॉन्च करके ना ग्लोबल स्टॉक मार्केट में शॉर्ट सेलिंग करके पैसा कमा लिया होगा, क्योंकि इनको पता था कि इस अटैक से इसराइल का बाल भी बाका नहीं होगा। ये बस एक स्केयर टैक्टिक था, डरा देने वाला कि बस हो गया अटैक, सडनली पैनिक मच गया। तो आने वाला समय देखिए बहुत ही अनसर्टन रहने वाला है, आने वाले कुछ दिन बहुत अनसर्टन होंगे। हमें पता नहीं है कि क्या जेन्युइनली ईरान एक बड़ा रिस्क लेगा, मिसाइल दाग देगा इसराइल की तरफ, या फिर हिजबुल्लाह के ही एक दो अटैक ऐसे और होंगे और उसके बाद ईरान बस ये कह के आगे चला जाएगा कि बस आगे से ये सब मत करना, अभी के लिए माफ। तो इसलिए पूरी दुनिया इस वक्त एज पे है, सब लोग वेट कर रहे हैं कि कब ये पूरा इशू या तो खत्म होगा या फिर ईरान को जो भी करना है ये करेगा। और यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन ये भी आना चाहिए कि ईरान आखिर किस तरीके से इसराइल पे अटैक करेगा। तो देखो, जो रिपोर्ट्स आ रही है यूएसए की तरफ से, उन्होंने ये कहा है कि ईरान 100 क्रूज मिसाइल्स तैयार करके बैठा है। 100 क्रूज मिसाइल्स। नाउ मुझे पता नहीं कि ये 100 के 100 क्रूज मिसाइल्स ये लोग दाग देंगे इसराइल पर या 10 दागेंगे, बाकी अपने पास रखेंगे कि कल को कोई और दुश्मन सामने आता है, यूएस कोई और, मगर ईरान तैयार है। आप 100 क्रूज मिसाइल्स डिप्लॉयमेंट पे इमीडिएटली नहीं लाते, इसमें खर्चा होता है बहुत ज़्यादा। तो देखो बिल्कुल ईरान कुछ बड़ा करने वाला है और उस केस में आ, मुझे लगता नहीं है कि आयरन डोम का ज़रा कुछ रोल होगा। अगर ईरान ड्रोन्स भेजता है तो उसमें ऑफकोर्स आयरन डोम बचा सकता है इसराइल को, मगर क्रूज मिसाइल के केस में इसराइल को जो अमेरिकन एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं वो यूज़ करने होंगे। तो ईदर वे बिल्कुल आने वाले कुछ घंटे बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इसका इम्पैक्ट आप पर होगा, दुनिया पे होगा, सब पर होगा। जो तेल के दाम है उस पर इफेक्ट आएगा, जो सोने के दाम है वो काफ़ी हद तक बढ़ सकते हैं। और of course global stock market, दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स पे इस इवेंट का एक बड़ा इंपैक्ट आप देखोगे। कुछ और डेवलपमेंट होती है, मेजर News सामने आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा। आप लोग प्लीज जो ये वीडियोस हैं make sure to like them. कोशिश करते हैं कि पचास हज़ार लाइक्स तक पहुंचे, so make sure to like the video. और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, जो मून का टाइम है इसका भी अब एक सिस्टम बना दिया गया है, कोऑर्डिनेटेड लूनर टाइम। ये रिसेंटली बनाया है किसने, ये आपको बताना है। रशिया की रॉसकॉस्मोस ने, जापान की जे ए एक्स ए ने, इंडिया की इसरो ने या फिर यूएसए की नासा ने। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि studyiq की सेल स्टार्ट हो चुकी है। आज 12 तारीख है, 12 तारीख से लेकर 15 तारीख तक ये सेल रहेगी एक्टिव। और इस सेल के बीच में आपको यूपीएससी कोर्सेज में हैवी डिस्काउंट मिलता है ऑफ studyiq। तो आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको ये लिंक मिलेगा, इस लिंक पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। अगर आप मोबाइल फोन पे हैं तो studyiq की जो ऐप है ये आप कर सकते हैं download, it will be easier for you. और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं studyiq का यूपीएससी कोर्स। बट जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, do not pay this price. Simply यहाँ पे आप अगर कोड डालोगे PD10 तो आपको मिलेगा एक मैसिव seven thousand one twenty five rupees का डिस्काउंट। और इस कोर्स में देखिए आपको लाइव क्लासेस मिलेगी। आपने ये कोर्स लेने के बाद प्रीलिम्स क्लियर कर दिया तो मेंस एग्जाम के लिए आपको दिल्ली बुलाया जाएगा studyiq द्वारा। आप दिल्ली में बैठ के पढ़ेंगे और फिर इंटरव्यू तक studyiq आपका साथ देगा। इसलिए इस कोर्स को कहा जाता है P to I course. So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.